आज की विजय आतिहासिक है, अभुत्पुर्व है, आज सबका साथ सबका विकास की भावना जीती है, आज विक्सिद भारत के आहवान की जीत हुई है, आज आत्म निर्भर भारत के संकल्प की जीत हुई है, आज वंचीतों को वरियता के विचार की जीत हुई है, आज भारत के विकास के लिए राज्जों का विकास इस सोच की जीत हुई है, आज इमानदारी, पारदर्शिता और तू साथन की जीत हुई है, सभी मतजाताओं को आजर पुर्वक्त नमन करता हुई, मजपने, राजस्थान और शर्टिजगर के लोगों ने, भाजपा पर भरपूर्श नेय दिखाया है, तेलंगना में भी बीजेपी के प्रती समर्थन लगातार बढ़ रहा है, कि यह हम सभी का सवभाग्य है, जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है, विश्वास मिलता है, तो मैं व्यक्तिगत रुप से रनुभाव करता हूँ, कि मेरी जिम्मेदारी और अधीक बढ़ जाती है, आज भी मेरे मन में यही भाव है, मैं अपनी माताओं, बैनों, बेटियों के सामने, मैं अपने युवास साथियों के सामने, मैं अपने किसान भाई बेहनों के सामने, उन्होंने जो निनने, जो बढ़ चड़कर के समर्थन दिया है, इसके लिए, मैं उनके सामने नत्मस्तक हूँ, इस चुनाओं में, बेश को, जातियों में बाटने की, बहुत कोशिश हुई, लेकिन मैं लगातार कह रहा था, कि मेरे लिए, देश में, चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है, और जब मैं इन चार जातियों की बात करता हूँ, हमारी नारी शक्ती, हमारी युवा शक्ती, हमारे किसान, और हमारे गरीब परिवार, इन चार जातियों को ससक्त करने से ही, बेश ससक्त होने वाला है, आज बड़ी संख्या में, हमारे OBC साथी, इसी वर्ग से आते हैं, आज बड़ी संख्या में, हमारे आदिवासी साथी, इसी वर्ग में आते हैं, और इन चुनावों में, इन चारो जातियों ने, भाजपा की योजनाओं, और भाजपा के रोड मैप को लेकर, बहुत उत्सा दिखाया है, आज हर गरीब कह रहा है, वो खुद जीता है, आज हर वंचित के मन में भावना है, ये चुनावों वह खुद जीता है, आज हर किसान यही कहता है, ये चुनावों हर किसान जीता है, आज हर आदिवासी भाई बेहन, ये सोच कर खुच है, कि उसने जीसे वोट दिया, वो विजय उसकी अपनी है, आज हर फर्स टाइम वोटर, बड़े गर्व के साथ कह रहा है, कि मेरा पहला वोट, मेरे विजय का कारण बना है, इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है, इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला, हर युवा अपनी जीत देख रहा है, हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है, जो 2047 में भारत को एक विख्सित राष्ट देखना चाहता है,